आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की फोटो कीचो उसे Crop करो और तुरंत वीडियो सिलीशन पाओ डाउनलोड नाओ Question is given, verify We have to verify these 4 proportions that they are in proportion or not. So starting करते हैं First से, देखें First पार्ट ए पार्ट में क्या कह रहा हैं से 60, Ratio 105, Proportion 84 Proportion 147 सबसे पहले 60 upon 105 को हम solve कर लेते हैं और उसके पार मतलब स्टैंडर्ड फॉर्म में और दूसरा है 84 upon 147 कितना Maximum हम इनको Reduce कर सकते हैं तो हमने 15 से divide किया दोनों को mention कर देते हैं, divided by 15 और इसको भी हम divide कर रहे हैं 15 से, तो 4 by 7 बिला हमें ठीक है यहां भी इसको divide किया हमने 21 से, दोनों का common factor देखा, highest common factor देखा हमने, यह भी 4 से और यह भी 7, मतलब 4 और 7 आ गया अब दोनों equivalent ratio proof हो गए, it means we can say, कि 60, ratio 105, proportion, 84, ratio 147, are in proportion, ठीक है, now second part of the question, हमें करना क्या होता है, verify करने के लिए, इनका सबसे highest common factor देखना होता है, अगर यह divide करने पे दोनों side के, मतलब proportion side के left वाले, और proportion side के right वाले, equal ratio में आते हैं, तो we will say कि yes, they are in equal proportion, या verified, अब इसमें भी देख लेते हैं, इनके common factor कौन से हो सकते हैं, 91 एने 104 के जब हम ने देखा, तो 13 की table में दोनों ही आते हैं, 13 से divide किया, we get 7 by 8, HCF इनका 13 हुआ, इन दोनों को देखा, तो यह 17 की table में आते हैं दोनों, यह आया 7 by 8, इसमें भी दोनों equal है, तो we can say कि yes, they are also in proportion, now, see part of the question is, 108 ratio 72, ratio 129, it is 6, टीके, same method use करेंगे, 108 upon 72, और यहां लिखेंगे, 129 upon 86, अब इसका भी HCF जब हम दे निकाला, इन दोनों का, तो we get 36, तो यह हो जाएगा 3 और यह 2, इन दोनों का HCF निकाला, तो we get 43, 43 से जब दोनों को दिवाइट के 3 by 2, दिके दोनों equal है, तो we will say this is also yes, verified, now, fourth part of the question, A, B, C, D, fourth part भी क्या है, 39, ratio, 65, proportion, 141, ratio, 235, ठीके, सबसे पहले, 39, ratio, 65, इनका HCF निकालना है, और 141, 235 का, तो 39, और 65 में ratio, उनका HCF आया 13, highest common factor V के है 13, answer आया 3 upon 5, इन दोनों का जब निकाला, तो 47 IHCF, इन दोनों का जब निकाला, तो 47 IHCF, it means 45 से दिवाइट करने पे 47 से 3 upon 5, तो we can say this is also verified, क्योंकि, इनका भी same IHCF, इनका भी same IHCF, इस बेस्टे हम कह सकते, all are verified, thank you.